नमस्ते सभी को और होली के शुब कामना है है अपी होली तो आज हम मनाने जा रहे हैं कुछिया तो इसके लिए मैंने यहां पे दो से तीन कप जो है मैंदा ले लिया है जिसमें मैं थोड़ा सा पिंच आफ सॉल्ट एड करूंगी अब हम इसमें वन भाइ थर्ड जो है घी को एड करेंगे उससे कम भी चलेगा आप को इसाब से दिख लीजिएगा यहां पर मेरा की करम था तो इस वजह से इसा हो गया तो इस घी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे पूरे मैदे में और इसका डो जो है काफी अच्छे से बना आप बनाते हैं ताइट टो इसका डो जो है बिल्कुल पतला नहीं होना चाहिए जैसे अम पूरी के लिए बनाते हैं वैसा ही टो नहीं गा तो आप ही बताईए गा खोली पर आपने क्या क्या बनाया यह अ यहां पर मेरा डो जो है बलकुल रेडी हो चुका है अब हम इसे गिले कपड़े से जो है वह ड़के रख देंगे और तब तक हम रेडी कर लेंगे इसकी फिलिंग को तो यहां पर निकाल रही हूं थोड़े काजू इस यहां थोड़े आलमंड़ आप और डैवर्ट का भी यूज़ कर सकते हैं माद मैंने यहां पर उसे असकिप कर दिया है मैंने सिरफ यहां पे बादाम और काज्यरी क mejorar कि यूज़े चिनको इस改 दिगे इसके बाद तो यहां पर मैंने बजार का मावा लिया है बना हुआ तो आप खुद भी इंस्टेंट मावा भी बना सकते हैं तो हम इस मावे को पहले जो है थोड़े देर गरम करेंगे थोड़ा सा लिक्वीडी फॉम में हम इसे लाएंगे ताकि अच्छे से पक चाए और इसका टेस्ट का अच्छे से आएं या तो इसे नीचे नहीं लिए देना है अच्छे से चलते रहना थे तो यहाँ पर हमारा मावा भी पेल्कुल रडी हो चुका है तो हम इसे निकाल लेंगे किसश प्लेट में तो इसको निकालने के बाद अ настолько का दिया है अब यहां पर हम जो आलमंड और काजू हमने लिए थे उसे क्राइन करते देते हैं आप मोटा भी रख सकते इसको और पदला भी बेस्ट से सभी बना सकते हैं यहां पर मैंने फिर से उसी पैन का यूज किया है यहां पर थोड़ा घी लेंगे घी डालने के बाद जो हमने यहा ताकि इसका जो फ्लेवर है वह काफी अच्छे से आए इसके बाद हम लेंगे यहां पर डैसिकेटिड कोकोनट आप चाहें तो दूसरा कोकोनट भी ले सकते हैं बट मेरे पास डैसिकेटिड पड़ा हुआ था तो मैंने उसका यूज कर लिया और इसे भी अच्छे से रोस् तो फोली पे काफी और और भी बगवान बनाए जाते हैं तो सबसे फेमस है घुजिया तो इसलिए हम आज बना रहे हैं घुजिया अगर आपको पसंद आती है घुजिया तो इस रेसिपी का यूद्ध जरूर कीजिएगा अब हम इसे निकाल देते हैं उसी प्लेट में जह और इसे हम कर देंगे अचाखय घुजिया है हैं मेक्स मिक्स मिक्स कर रहे हैं आप हाथ का मैंने भी हाथ का ही उजगिया था यहांपे यह हब हो ज़ुका है गाफ ही मेकस, अब हम यहां पे बुरा या फिर आप पीशी हुई चीनी का भी उज यूजो कर सकते मेरे पास यहां बुरा नहीं था तो मैंने Microsoft चीनी डाली है, तो वडूब ऑरांड fac ci概fik इस जिदिक ड्स 1 लीटियू. हुआ है। ऩ要 हमने यहां पे चड़ा दिया है अब इस की चोटी चोटी लोड बनाते हैं कि अचो यहां पर मेरे पास और नहीं है मैं मोल्ड़ कय यहां पर नहीं कर रहे हूँ तो जैसे अगर आपसे गुल बन जाती है तो ठीक है अधर्वाइस आप किसी बरतन का किसी कॉली का यूज कर सकते हैं इसे बनाने के लिए गुल बनाने के लिए तो बिल्कुर परफेक्ट तो नहीं पर ये फिर भी बन गया है तो यहां मैंने एक कटोरी का यूज किया है जिससे मैं इक सर्कल की शेप दूँगी और देखिए कितना संदर ये सर्कल बना है तो अब हम इसमें कर लेंगे जी फिलेंग एक से डेट चमच आप इसमें डाल सकते हैं अकॉर्डिंट तो जितना भी इसका एरिया है और साइट साइट में हम यहां पर पानी ज़रू लगाएंगे ताकि यह बाहर निकलेना तो इसको मोमो की शेप में हम बना देंगे आप इसमें मर्जी से भी इसमें शेप दे सकते हैं तो इसको इतना पर्म करना है कि जो हमारा मिक्स्चर है वह बाहर नहीं निकले अब हम इसे डाल देंगे घी के अंदर जो कि करम हो चुका है यहां पर मेरा घी काफी करम हो चुका था इसे ही पूल किया था यहां पर आपने जो है लो टेमिल पर ही आपने इसे प्राइब करना है यह देखिए इस पर ब्राउन कलर आग यह हमारी जो है कुचिया रेडी हो जो अब इसे निकाल देते हैं अगर आप इस तरीके से बनाएंगी तो आपकी घुजिया काफी खस्ता बनेंगी और बहुत ही टेस्टी भी बनेंगी और जब भी आप डो बनाएं तब जादा गी का यूज नहीं करें क्योंकि यह बाइंड अप नहीं हो पाता है तो आप सारे गुजिया को दल देते हैं और भी करते हैं टेस्ट तो यह बन के रिड़ी हो जोगी है मारे कुजिया स्पेशल हुली हुली स्पेशल तो आप देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी में नहीं है तो मैं टेस्ट करके भी बता देती हूं कि नहीं हैं तेस्टी थे क्वीश टेस्ट करूछग के बताओ स्क्राथ अच्छाइ में गूगे ओन कहीं है